Hi friends, मैं हूं Manav, welcome to Movie Shuvie. दोस्तों आज जिसका मैं रिव्यू करने वाला हूं उसका नाम है ब्रूज्ड। इसके अंदर है Halle Berry और ये मूवी बड़ी शॉर्ट सी है, डेढ़ घंटे के अंदर खत्म हो जाती है। और ये मैं शॉर्ट सा रिव्यू इसलिए भी रखने वाला हूँ क्योंकि शॉर्ट सी मूवी और इसकी स्टोरी भी बहुत हद तक प्रेडिक्टेबल आपको लगेगी। और क्योंकि मैडम ने ही खुद ही डायरेक्शन भी करी है तो इंटरेस्ट लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई था कि good actress who has learn the art of acting and cinema वो कैसे डायरेक्शन के अंदर आती हैं। बहुत सी बार देखा गया है कि अगर आप बहुत अच्छे डायरेक्ट एक्टर होते हो और बहुत सालों तक आप घोट चुके होते हो चीज़ों को, तो कुछ नया डिफरेंशिएटेड आता है जो आपको शायद आपके जो डायरेक्टर्स हैं लाइफ टाइम में वो शायद आपसे नहीं करवा पाए जो आप करना चाहते हो। तो जब मैं ये मूवी देख रहा था तो मुझे दिखा कि एक एमएमए फाइटर है जिसको डिसग्रेस कर दिया गया है, जो कि मैंने बहुत सारी मूवीज़ के अंदर देखा है। फिर वो गुमनामियों में चली जाती है, फिर for some reason she wants to bounce back, और बाउंस बैक के साथ जो अलग एंसरली कहानियाँ चल रही हैं, चाहे वो अपने बॉयफ्रेंड की कहानी हो जो कि थोड़ा सा अब्यूसिव रिलेशनशिप है, चाहे उसके बच्चे की कहानी हो, चाहे फिर multiple reasons of why she wants to come back, और हेंस the name, क्योंकि ब्रूज्ड यहाँ पर देखो देखो दोस्तों दो इसके डायमेंशन है। एक ब्रूज तो है जो उसकी आत्मा पे लगा है क्योंकि वो डिसग्रेसफुल तरीके से पहले एमएमए में हारी थी, अब एक और तरीके के एमएमए जो कि not so formal से वो रिंग में वापस आना चाहती है और ऑक्टागन में आ, कुछ अपना नाम कमा के वापस अपनी रेपुटेशन वापस लेके आना चाहती है। She wants to earn her name rightfully. तो एक एंगल ये है। तो एक तो हो गया आपको जब आप बॉक्सिंग वॉक्सिंग करते हो और आप एमएमए करते हो तो जो आपको ब्रूजेस लगते हैं, एक तो वो ब्रूज्ड है and she is like lethal, तो उसको मारते रहो मारते रहो, but she is very very focused in that sense. दूसरा जो उसको ब्रूज उसकी आत्मा पे लगे हैं वो हैं। तो ओवरऑल बेसिस पे आप जब ये देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि हाँ एक ऐसी आप स्टोरी देख रहे हो जो आपने बहुत बारी देखी हुई है, fall and rise, and then if there are emotional and family reason attach to it, तो आप बोलते हो कि अच्छा चलो थोड़ा सा स्वाद आ गया। बट क्या आपने ऐसी स्टोरी पहले देखी हुई है? आपने मल्टीपल टाइम्स देखी होगी, थोड़े बहुत चीज़ें इधर उधर चेंज कर दी हैं, एक लेस्बियन एक्ट भी डाल दिया है इसके अंदर, एक बॉयफ्रेंड वाला एंगल भी डाल दिया है, एक बच्चे का एंगल भी डाल दिया है to prove worthy of the child, उस तरीके का। तो ये सारी चीज़ें आप देखोगे यहाँ पर, और थोड़ा सा फ्लैशबैक भी डाल दिया है जिससे आपका थोड़ा सा इंटरेस्ट लेवल बना रहता है। अब प्रॉब्लम इस मूवी के अंदर कोई भी नहीं है, मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं। The problem is that we have seen similar movies. Problem ये है क्योंकि एक्टिंग बहुत लाजवाब है, इवन जो बच्चा है इसका वो भी बहुत लाजवाब उसने एक्टिंग करी है। अब उसका नाम तो नहीं पता मुझे, बट गूगल कर लेना। बट उनकी सबकी एक्टिंग जो इसके अराउंड है, जो उसकी मॉम है उसकी एक्टिंग बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। और जो एमएमए का जो फाउंडर है यहाँ पर जो दिखाया जाता है यहाँ पर, वो भी बहुत अच्छे तरीके से उसने एक्टिंग करी है। तो ये ओवरऑल आपको जो लगता है कि यार ये मूवी तो ठीक है, बट uh, दो चीज़ों में कमी रहेगी, एक तो हमने ये देखा हुआ है और दूसरा आपको शायद थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि शायद एडिटिंग भी थोड़ी सी रॉ है, क्योंकि फटाफट से एक सीन के बाद दूसरा सीन आ जाता है, फिर दूसरा आता है, तो कंटिन्यूटी की थोड़ी प्रॉब्लम लगी। तीसरी चीज़ मैं ये बोलूँगा कि बहुत हद तक मुझे कैमरा भी थोड़ा शेकी लगा ऐसे ऐसे वाला, और बहुत ज़्यादा क्लोजअप करके लगा, बहुत ज़्यादा ऐसे ऐसे करके लगा, जिसकी वजह से एक्शन क्लियर नहीं हो रहा था, यूँ आ रहा था ये। तो अब इसमें आपको क्या समझ में आ रहा है कि क्या हो रहा है, तो बहुत क्लीन नहीं था, इस वजह से मैं इसको दूंगा score B at most. Good effort, लेकिन नथिंग ओरिजिनल, ऐसा रहा ये, ठीक है। तो अगर आपको देखनी है देख लो, क्योंकि नेटफ्लिक्स के ऊपर ये हिंदी के ऊपर भी आई है, तो ये ऐसा हो सकता है कि आपने बस रात को खाना खाते खाते ऐसे चला दी, कुछ सीन मिस भी हो गए, वो वाली मूवी है ये, ठीक है। तो आपको बहुत सीरियसली इसके ऊपर अटेंशन पे नहीं करनी है। चलो फिर मिलते हैं एक और रिव्यू और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe to channel. Bye bye.